Hello students, once again welcome to the Aditya classes. अपन ने अपने प्रीवियस वीडियो में देखा कि stress क्या होता है, उसका एक मॉडल अपन ने देखा और अपन ने देखा कि भाई जब कहीं पे कोई अपॉर्चुनिटी हो बट कुछ कॉन्स्ट्रेंट्स हैं, लिमिटेशंस हैं, एंड सबसे बड़ी जो मैं आपको चीज़ शेयर कर रहा हूँ वो ये है कि सबसे ज़्यादा stress होता है जब सबसे ज़्यादा अनसर्टेनिटी होती है और आउटकम हमारे लिए इम्पोर्टेंट होता है। उस केस के अंदर आप देखिए कि सबसे ज़्यादा आपको stress वाली सिचुएशंस देखने को मिलेगी। आपको अपने जो इंटरनल एग्जामिनेशंस होते हैं उनके आउटकम्स को लेके इतना ज़्यादा stress फील नहीं होता जितना आपको अपने मेंस सेमेस्टर एग्जाम को लेके होता है। दूसरा, अनसर्टेनिटी। आपको हल्का फुल्का जुकाम है और आपने कोविड टेस्ट करवाया है, जब तक जो भी आवर्स लगते हैं 48 आवर्स, 24 आवर्स, जब तक उसका टेस्ट का आपके पास में रिजल्ट नहीं आता है उस समय तक हमारी जो हालत होती है वो एक अनसर्टेनिटी है। तो हमने अपने प्रीवियस वीडियो में जो है stress के जो पोटेंशियल सोर्सेज हैं और कब stress फील होगा, कब हम उसको एक्सपीरियंस करेंगे और उसके कॉन्सिक्वेंसेज क्या होते हैं, वो किसी भी लेवल पे जा सकते हैं, उसके बारे में बात की थी। इस वीडियो में हम बात करेंगे how to manage stress. This is doctor Vinit Mathur. Let us start how to manage stress. देखिए, हमने अपना प्रीवियस वीडियो यहीं पे स्टॉप किया था, यहीं पे हम रुके थे। वो थे कि भाई एक कॉन्सिक्वेंसेज उसका हो सकता है कि आपको आ, सिर दर्द जो है ऐसा फील हो, blood pressure फील हो, या फिर शुगर या फिर हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स फेस आए, इनको अपन फिजिकल कैटेगरी के अंदर डालेंगे। psychological कैटेगरी के अंदर जो है वो सैडनेस आ जाएगी, उदास रहने लगेंगे, आपको हाथ पांव ठंडे फील होंगे, anxiety, depression, नर्वसनेस और इस तरह के सिम्टम्स आएंगे। और बिहेवियर लेवल पे क्या है कि कुछ टाइम्स ऐसा होता है कि जब एम्प्लॉय जॉब से रिज़ाइन कर देते हैं या फिर एब्सेंस थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है या फिर उनकी जो Productivity है ऑफिस के अंदर वो काम थोड़ा सा कम करने लग जाते हैं।